पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के बाद अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी दिल्ली पहुँचे, जहाँ मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और पार्टी के केंद्रीय नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। माना जा रहा है कि उत्तराखंड में 10 मार्च के बाद सरकार की संभावित तैयारियों को लेकर भी धामी आला कमान से चर्चा कर सकते हैं। इसके साथ ही सीएम उत्तराखंड की तमाम राजनीतिक गतिविधियों और चुनावी रिपोर्ट को भी आला कमान को सौंपेंगे। तो पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे, जेपी नड्डा से मुलाकात होगी सीएम पुष्कर सिंह धामी की। देखिए 10 मार्च का दिन नजदीक आने को है और ऐसे में अब यहाँ पर लगातार जो कवायद है वो शुरू कर दी गई है पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मिलने की। तो जेपी नड्डा से आज मुलाकात होगी सीएम धामी की, पार्टी की रणनीतियों को लेकर बातचीत होगी और सीएम धामी का ये दिल्ली दौरा बेहद महत्वपूर्ण आने वाले दिनों को लेकर। और आपको बता दें कि सीएम उत्तराखंड की तमाम राजनीतिक गतिविधियों और चुनावी रिपोर्ट को भी आला कमान को इस दौरान सौंपेंगे। तो अब देखना यह है कि क्या कुछ बातें होंगी दोनों दिग्गजों के बीच में। इसके साथ ही पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के बाद अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दिल्ली पहुँचे हुए हैं, जहाँ पर वो जेपी नड्डा से मुलाकात करेंगे। और आपको बता दें कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से जब उनकी मुलाकात होगी, क्या कुछ महत्वपूर्ण बिंदु होंगे, ये अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो पार्टी के केंद्रीय नेताओं से भी मुलाकात कर सकते हैं और माना जा रहा है कि उत्तराखंड में 10 मार्च के बाद सरकार की संभावित तैयारियों को लेकर भी धामी आला कमान से चर्चा कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए सीधे रुख करेंगे ज्ञानेंद्र तिवारी, संवाददाता इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। ज्ञानेंद्र, क्या कुछ जानकारी है, ये मुलाकात के क्या मायने निकाले जाएँ?
देखिए दीप्ति, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी इस वक्त दिल्ली में हैं और ऐसे में जो पार्टी के आला कमान से कई नेताओं से उनकी मुलाकात हो, हो सकती है। खासतौर पे अगर हम देखें जो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा, उनसे उनकी मुलाकात रहेगी खासतौर पे। और ऐसे में हमने देखा भी कि पिछले दिनों जिस तरीके से जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक, उनकी मुलाकात जेपी नड्डा से रही है। और ऐसे में पार्टी का कहीं ना कहीं पार्टी स्तर पे कई प्रकार की जो गतिविधियां हैं प्रदेश के अंदर जो चल रही हैं और 10 तारीख के बाद क्या कुछ रहने वाला है उसके बाद कहीं ना कहीं एक मंथन रहा है। और ऐसे में हमने देखा है कि जिस तरीके से अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दिल्ली में है, जेपी नड्डा से उन, उनकी मुलाकात रहेगी और ऐसे में संभावनाएं यही जताई जा रही हैं कि पार्टी स्तर पे जो मंथन चल रहा है हार और जीत को लेके, उसको लेके कहीं ना कहीं बातचीत होगी। दूसरी तरफ अगर हम देखें 14 फरवरी को मतदान हुए उत्तराखंड के अंदर, उसके बाद से जिस तरीके से भाजपा के अंदर विधायकों ने ही प्रदेश अध्यक्ष पे जो सवाल खड़े किए, जो लक्सर के विधायक हैं और भाजपा के प्रत्याशी भी हैं, कहीं ना कहीं संजय गुप्ता ने जो प्रदेश अध्यक्ष पे सवाल खड़े किए, उसके बाद से कई ऐसे विधायक सामने आए। तकरीबन 4 विधायकों ने अपने ही पार्टी पे सवाल खड़े किए कि जो कार्यकर्ता हैं उनके क्षेत्रों के, वो उनके विरुद्ध कहीं ना कहीं काम कर रहे थे चुनाव के दौरान और ऐसे में कई तरह की बातें निकल के सामने आ रही थी। ये भी बातचीत का एक मुद्दा हो सकता है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी इन बातों को कहीं ना कहीं राष्ट्रीय अध्यक्ष के सामने रख सके हैं, क्योंकि इन दौरान हमने देखा कि जो हार और जीत का मंथन चल रहा था, दूसरी तरफ जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं और कई जो विधायक हैं और प्रत्याशी, कहीं ना कहीं उन्होंने भाजपा के प्रत्याशियों ने अपनी ही पार्टी पे सवाल खड़े किए, तो ये चर्चा का विषय रहा इस दौरान उत्तराखंड के अंदर। और ये बातें आलाकमान को पता भी है और ऐसे में इस बात का फीडबैक भी धामी से लिया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से चर्चाएं चल रही थी उत्तराखंड के अंदर कि कहीं ना कहीं प्रदेश अध्यक्ष पे जो सवाल खड़े हो रहे हैं उस पर जांच होनी चाहिए। और ये देखा जा रहा है कि ये ऐसा मुद्दा है कि जो निशंक पिछले दिनों जेपी नड्डा से मुलाकात कर रहे थे तो ये कहा जा रहा था कि प्रदेश में भाजपा कोई बदलाव कर सकती है, तो ऐसे में धामी से जो मुलाकात है वो हार और जीत को लेके भी है और पार्टी स्तर पे जो ये नाराजगी चल रही है जो प्रत्याशियों की और जो आरोप लगाए जा रहे हैं उस पर भी चर्चाएं हो सकती हैं। और ऐसे में काफी अहम है आज का कहीं ना कहीं ये दिल्ली का दौरा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का।
यानी कि कुल माना जाए, कुल मिलाकर ये कि ज्ञानेंद्र, जिस तरह से ये दौरा है सीएम धामी का, ये मुलाकात जो होने वाली है जेपी नड्डा से, इन सब के बीच कहीं ना कहीं किसी पे गाज भी गिर सकती है और साथ ही जो फीडबैक है उसके हिसाब से आगे रणनीति भी बनाई जाएगी।
देखिए, कहा प्रदेश भाजपा की तरफ से यही जा रहा था कि जिस तरीके के जो आरोप लगाए जा रहे हैं उस पर जांच की जाएगी और पार्टी फोरम पे जो भी व्यक्ति आरोप लगा रहा है वो लिखित में पार्टी फोरम में अपनी बात रखे। और ऐसे में ये भी बातें सामने आ रही हैं कि 10 मार्च के बाद यानी कि जो रिजल्ट आने हैं चुनाव के उसके बाद पार्टी स्तर पे ये कार्रवाई होनी है। किसी भी व्यक्ति पे आरोप हो, चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष पे हो, और कहीं ना कहीं जिस तरीके से जो प्रत्याशियों के आरोप हैं सभी पहलुओं की जो जांच है वो पार्टी स्तर पे की जाएगी। और ऐसे में देखा जा रहा है कि जिस तरीके से विधायकों ने अपने ही जो क्षेत्र के कार्यकर्ताओं पे जो आरोप लगाए हैं, पदाधिकारियों पे जो आरोप लगाए हैं, चाहे वो यमुनोत्री के विधायक केदार सिंह रावत की बात हो, जिस तरीके से उन्होंने भी कई तरह के आरोप लगाए और ऐसे में संजय गुप्ता ने यहाँ तक कि प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक पे ही आरोप लगा डाले कि हमारे खिलाफ वो हार हराने की जो कोशिश थी वो थी। और ऐसे में इस तरह के कई तरह के जो आरोप हैं वो अन्य जगहों से भी देखने को मिला। यही वजह रहा है कि हार और जीत के आकलन के बीच इस तरह की चर्चाएं जोर शोर से उत्तराखंड के अंदर कहीं ना कहीं एक सियासी हवा का कहीं ना कहीं गर्म कर रही थी। और ऐसे में अब जिस तरीके से हमने देखा कि जो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक है वो दिल्ली में थे और ऐसे में उनकी मुलाकात हो रही थी, तो उत्तराखंड के अंदर ये चर्चाएं चल रही थी कि उत्तराखंड में भाजपा में एक बड़ा परिवर्तन 10 मार्च के पहले देखा जा सकता है।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए ज्ञानेंद्र बहुत बहुत धन्यवाद और अपनी नजर बनाकर रखिएगा, तमाम अपडेट आपसे लेते रहेंगे और आने वाले वक्त में पता चलेगा कि आखिर 10 मार्च में क्या कुछ नतीजे सामने आएंगे।
लेकिन अगर हम देखें।